हाय फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel Arjun Ajax master. दोस्तों, आज की वीडियो हम लाए हैं एक बहुत ही आसान ट्रिक जिससे आप बिना किसी इंजीनियर के ज़रिए भी पूरा मशीन का मेंटेनेंस सीख सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी जानना चाहते हैं वो कौन सी आसान ट्रिक है जिससे आप पूरा मेंटेनेंस सीख सकते हैं, तो दोस्तों उसके लिए आपको देखना होगा हमारा वीडियो शुरू से अंत तक। तो दोस्तों, और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को रेड बटन दबाकर सब्सक्राइब कर दें एवं बेल आइकन दबा दें ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। तो दोस्तों, वो सिंपल सी आसान कौन सी ट्रिक है दोस्तों, आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं, जानते हैं वो कौन सी ट्रिक है।
तो दोस्तों आप देख रहे हैं Ajax fiori का रूटीन मेंटेनेंस चार्ट। दोस्तों ये चार्ट हर मशीन के लीवर बॉक्स पर लगा रहता है। अगर मशीन चार एम क्यू की है उस पर तो चार एम क्यू का मेंटेनेंस चार्ट लगा होगा, अगर दो एम क्यू की है तो दो एम क्यू का। तो दोस्तों ये हर मशीन के ऊपर लगा रहता है, लेकिन ऑपरेटर इसको समझने वाला रहता है वही समझ पाता है, हर कोई ऑपरेटर इसके बारे में नहीं जानता है। तो आइए दोस्तों आपको अब आगे बताते हैं कि इस चार्ट से हम कैसे पूरा मेंटेनेंस जान सकते हैं, कैसे सीख सकते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो हम आपको चार्ट के नीचे ले चलते हैं, जहां पर आप तीन टिक देख रहे हैं जो कि अलग-अलग डिज़ाइन के हैं। रेड गोले के अंदर दोस्तों आप तीन टिक देख सकते हो। सबसे पहले दोस्तों हमको इनको समझना है, इनका मतलब क्या रहता है। तो दोस्तों आइए आपको बताते हैं इन तीनों का मतलब क्या रहता है। दोस्तों तो जो ये ब्लैक टिक है ना, सबसे ऊपर जो ब्लैक कलर का दोस्तों, इसका मतलब होता है पीरियडिक चेक। दोस्तों इसका मतलब है कि जहाँ पर भी ये टिक लगा हुआ है, जैसे अगर कहीं पर भी ये टिक लगा हुआ है और वहाँ पर लिखा है कि दो घंटे में चेक करना है या दस घंटे में चेक करना है, तो उसको दोबारा फिर दस घंटे में ही चेक करना है। इसका मतलब होता है पीरियडिक चेक। दोस्तों अब आते हैं दूसरे नंबर पे। दोस्तों और दूसरे नंबर पे आप जो निशान देख रहे हैं, ये निशान अगर कहीं भी लगा है तो उसका मतलब है दोस्तों फर्स्ट चेंज, यानी कि पहली बार कब चेंज करना है। दोस्तों ये निशान बताता है कोई भी ऑयल है, ग्रीस है, कोई भी चीज़ है, पहली बार कब चेंज करना है। ये दोस्तों जहाँ भी लगा रहेगा उसका मतलब है कि ये पहली बार का ही दिखा रहा है, पहली बार कितने घंटे पे या कितने समय बाद चेंज करना है। दोस्तों अब तीसरे नंबर की बात कर लेते हैं। दोस्तों तीसरे नंबर का जो टिक है, जो निशान है, इसका मतलब रहता है पीरियडिक चेंज। दोस्तों पीरियडिक चेंज का मतलब होता है कि हर बार कितने घंटे में या कितने टाइम बाद चेंज करना है। दोस्तों ये निशान जहाँ भी रहेगा तो उसका मतलब रहेगा कि ये कोई भी ऑयल के ऊपर है जैसे दोस्तों, तो ये ऑयल का बताएगा कि इसको कितने घंटे बाद दोबारा चेंज करना है। तो दोस्तों आइए आप, आप आशा है ये तीनों चीज़ तो आप समझ गए होंगे। अब दोस्तों आपको ऊपर लेकर चलते हैं चार्ट के ऊपर।
दोस्तों अब बताते हैं आपको इसको समझना कैसे। दोस्तों इस तरफ जैसे आप देख रहे हो, इधर लिखा हुआ है क्लीनिंग, और दोस्तों तो क्लीनिंग में सबसे फर्स्ट नंबर पे लिखा हुआ है मशीन वॉशिंग। तो दोस्तों अब अपन इस लाइन में देखेंगे, सबसे पहला ही टिक लगा हुआ है डेली और दस आवर्स।
यानी कि दोस्तों हमको मशीन वॉशिंग मशीन को डेली ही धोना है, डेली या दस घंटे में मशीन धोना है। दोस्तों अगर यही टेक या दस की जगह या ये डेढ़ सौ आवर्स वाले यहाँ लगा होता तो इसका मतलब रहता है कि मशीन वॉशिंग हमको डेढ़ सौ घंटे में करना है, लेकिन ये टेक दस आवर्स पर लगा हुआ है तो दोस्तों इसका मतलब दस आवर्स में ही मशीन धोना है। दोस्तों तो सिंपल सा है, आप समझ गए होंगे। दूसरी चीज़ भी आपको बता देते हैं, जैसे फैंस अब आपको दूसरे में भी बता देते हैं जिसमें लिखा हुआ है चेक एज एडजस्ट। इसका मतलब दोस्तों चेक या टाइट या ढीला करना है, देखना है। दोस्तों इसमें पहले नंबर पर लिखा हुआ है फैन बेल्ट टेंशन, यानी कि दोस्तों फैन बेल्ट चेक करना है और ढीला तो नहीं हो गया है, अगर ढीला हो गया तो उसको टाइट करना है। तो दोस्तों अब इस लाइन में देखते हैं हम कितने घंटे में टाइट ढीला करना है। तो फैन बेल्ट वाले सीध में ही देखेंगे हम दोस्तों, सामने लाइन में टेक लगा हुआ है वीकली और पचास आवर। तो दोस्तों इसका मतलब है कि हमको हर हफ्ते में या पचास घंटे में फैन बेल्ट ज़रूर चेक करना है। तो दोस्तों सिंपल सा आइडिया है, सिंपल सी ट्रिक है दोस्तों। आपको कोई भी मेंटेनेंस सीखने की ज़रूरत, कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। सिर्फ इस चार्ट से ही आप सब मेंटेनेंस सीख सकते हैं। बस थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है दोस्तों। इस तरफ नाम दिए हुए हैं, डिस्क्रिप्शन लिखा हुआ है जहाँ उसके नीचे सब नाम दिए हुए हैं हर चीज़ के। दोस्तों ये नाम सिंपल सा हमको पढ़ना है, जिस चीज़ के बारे में भी जानकारी लेना है, कब चेंज करना है, कब चेक करना है। तो दोस्तों सी, सीधा सा तरीका है, आप जाइए इस तरफ, जो भी चीज़ आपको चेंज करना है। जैसे दोस्तों जैसे हमको फ्यूल टैंक चेक करना है, क्लीन करना है, साफ़ करना है, तो कितने घंटे में करना है अगर आप आपको पता करना है तो सीधे पहले वाले क्लीनिंग वाले ऑप्शन को चूज़ करना है। अब उसमें आठ चीज़ें दी हैं जिसमें सातवें नंबर पर लिखा हुआ है फ्यूल टैंक। दोस्तों सिंपली से हमको फ्यूल टैंक के सामने वाली लाइन में जाके देखना है कहाँ टिक लगा हुआ है। दोस्तों उसका टिक देख रहे हो आप, थ्री मंथ और पाँच सौ आवर्स को लगा है। तो इसका मतलब है कि तीन मंथ या फिर पाँच सौ घंटे होने पर हमको डीजल टैंक चेक करना है, क्लीन करना है, साफ़ करना है। दोस्तों आप सिंपली चार्ट में देख ही रहे हो, सबसे इधर सबसे फर्स्ट में लिखा है टाइप ऑफ ऑपरेशन, जिसमें एक लिखा हुआ है सबसे पहला ऑप्शन है क्लीनिंग। उसके बाद दोस्तों है चेक एस एडजस्ट, यानी कि चेक करना और देखना है अगर टाइट ढीला है तो उसको एडजस्ट करना। उसके बाद आता है चेक एट टाइटन। दोस्तों इसका मतलब है कि चेक करना है और टाइट करना है अगर कोई चीज़ ढीली है। उसके बाद आता है दोस्तों चेक एस टॉप अप। दोस्तों इसका मतलब है चेक करना है कि सही लेवल पे है कि नहीं। दोस्तों उसके बाद आता है रिप्लेसमेंट, यानी कि दोस्तों चेंज करना। और उसके बाद आता है दोस्तों लुब्रिकेशन। लुब्रिकेशन में दोस्तों अकेला ग्रीस ही आता है, सभी निप्पल में ग्रीस करना। तो दोस्तों आपको जिस चीज़ की भी ज़रूरत है, जिस चीज़ के बारे में भी पता करना है, जैसे दोस्तों आपको किसी चीज़ रिप्लेसमेंट करना है, जैसे इंजन ऑयल है, फ्यूल फिल्टर है, हाइड्रोलिक ऑयल है, इसमें से कोई भी चीज़, चलो जैसे हमको हाइड्रोलिक ऑयल चेंज करना है तो सिंपली दोस्तों रिप्लेसमेंट में जाना है हमको। उसके बाद पाँच नंबर पर हाइड्रोलिक ऑयल है, उसकी सीध में दोस्तों हमको देखना है टिक कहाँ लगा हुआ है? टिक लगा हुआ है पी। दोस्तों ये पी देख रहे हो आप, और उसके सामने उसकी क्वांटिटी भी लिखी है 110, यानी कि दोस्तों इसमें 110 लीटर हाइड्रोलिक ऑयल डलेगा। अब दोस्तों हमको इसका पता नहीं है कब डलना है ये, तो दोस्तों सिंपली से हमको ये जो जिस लाइन में ये पी लिखा हुआ है उसी लाइन में दोस्तों हमको ऊपर जाना है। दोस्तों सिंपली हम ऊपर आ गए। ऊपर जहां आप देख रहे हो एवरी नाइन मंथ्स और पंद्रह आवर्स, इसी लाइन में वहाँ टिक लगा हुआ था ना दोस्तों। तो इसका मतलब है हर नौ महीने या फिर पंद्रह घंटे हो जाने पर मशीन का हाइड्रोलिक ऑयल चेंज करना है। और उसके बगल में ही दोस्तों आपको क्वांटिटी भी लिखी हुई है एक सौ दस लीटर। तो दोस्तों है ना सिंपल सा तरीका सब मेंटेनेंस सीखने का। दोस्तों सिर्फ एक चार्ट से आप सब मेंटेनेंस सीख सकते हैं। तो गाइस कैसी लगी आज की वीडियो दोस्तों कमेंट करके ज़रूर बताएं दोस्तों। और अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हमारी हर वीडियो की अपडेट आपको मिलती रहे। दोस्तों हमारा चैनल हमेशा Ajax fiori के बारे में वीडियो लाता रहता है। तो दोस्तों मिलते हैं अगले हफ्ते अगली वीडियो के साथ। तो दोस्तों देखना ना भूलें आपका अपना Arjun Ajax master channel.